बड़े लोग दिल्ली में इन्वॉल्व हैं जिनको मोदी जी ने डायरेक्टली बोला है कि ये जो पंजाब में चल रहा है इसको खत्म करो। इसमें बातचीत हुई है इन्वॉल्व। अगर हम यहां से पुलिस हटा देते हैं दिल्ली से, चाहे यूके के हम हाई कमीशन से हटाते हैं, लेकिन इसके जितने भी साथी हैं एक बार ये जेल गए, ये फिर जेल से इनकी डेड बॉडी, इनकी लाश, कैसा बेवकूफ किस्म का आदमी, तुझे किसने बनाया भाई member of parliament? Who has made you member of parliament? What a stupid man you are. जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। खासतौर से वो दोस्त जो हमारे वीडियो देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज आप सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, ये जो amrit pal singh का मामला है, हम लगातार दो तीन दिन से इसी का कवरेज कर रहे हैं और इसी की खबरें मैं आपके पास लेकर आ रहा हूं। यह मामला और से और पेचीदा होता चला जा रहा है। मैंने बहुत पहले बोल दिया था कि मामला विदेशों में फैलेगा। यूके के बाद सैन फ्रांसिस्को में हमारे कॉन्सुलेट के ऊपर अटैक हुआ, वहां पे खिड़कियां तोड़ी गई, तिरंगे के साथ बेगुरबंदी करी गई, the flag was desecrated in UK. अच्छा, ये पहली बार नहीं हो रहा यूके में। मैं इस मामले में बाद में दोबारा आऊंगा, लेकिन मैं कहना चाह रहा हूं कि पहली बार नहीं हो रहा यूके में। लंदन में 2019 जब 370-35 से हटा था, तब पाकिस्तानी वहां पे घुस आए थे और वहां के शीशे तोड़े थे। मैं बाद में आऊंगा, पहले दो तीन खबरें amrit pal singh को लेकर। इसके अंकल को, जो इसका चाचा है, और बाकी इसके जो समर्थक हैं, इनको भेज दिया डिब्रूगढ़ आसाम। और यही चीज मैं कहता चला आ रहा हूं पिछले दो तीन दिन से, इनको पंजाब में रखो ही मत, इनको पंजाब में मत रखो। और अगर 30-40 पकड़ में आए हैं ना, तो एक बंदे को एक जेल में रखो। एक डिब्रूगढ़ जेल में है, एक को बोलो बेटा तुम नागालैंड के जेल में हो, एक किसी को बोलो कि तुम तमिलनाडु कहीं और के जेल में हो, कोई कहीं के जेल में है। इनको, he should be the only person in that jail from that part where he was arrested, जहां से उसको अरेस्ट करा गया है पंजाब से, वो अकेला बंदा वहां का होना चाहिए उस जेल में। Complete and total mental and psychological isolation की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों। तो इसमें पड़ गया है इनके ऊपर नेशनल सिक्योरिटी एक्ट। और नेशनल सिक्योरिटी एक्ट बड़ा भारी होता है, ठीक है, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के अंदर आप किसी भी, मतलब Bharat में किसी भी जेल में किसी को पकड़ के डाल सकते हैं, सरकार के पास इतनी पावर है। और एनएसए में फंस गया आदमी, एनएसए में फंस गया तो बेटा फिर बहुत लंबी चक्री है इनकी। अब मैं आपको यह बात कहना चाह रहा हूं कि यह हुआ कैसे। दोस्तों, जो विश्वसनीय सूत्र हैं दिल्ली में, इन्होंने यह बताया है कि एक मीटिंग हुई दिल्ली में, जिसके बारे में मीडिया में कोई चर्चा नहीं हुई और इसके बारे में मेरे पास भी कोई सबूत नहीं है। ये मैं सुनी सुनाई, मैं आपको पहले बता देता हूं, मैं उन लोगों की तरह नहीं कहना चाहता कि नहीं ऐसी मीटिंग हुई थी और मुझे पता है, नहीं, मेरी सुनी सुनाई बात है।
Something that I have heard from two और three very important people, and इसमें बड़े-बड़े लोग दिल्ली में इन्वॉल्व हैं जिनको मोदी जी ने डायरेक्टली बोला है कि ये जो पंजाब में चल रहा है इसको खत्म करो। इसमें बातचीत हुई है इन्वॉल्वमेंट की मिस्टर अजीत डोभाल की और अमित शाह जी की, जो मुझे लोगों ने कही सुनी बातें बताई हैं। मैं फिर से कह रहा हूं, मेरे पास इसका कोई सबूत नहीं है, लेकिन यहां से बोला गया है कि ठोको उसको, वहां पे पकड़ के लाओ, और इन दोनों से अच्छा हो कौन सकता है, राइट। तो डोभाल साहब को अब डायरेक्शन क्लियर हो गया और डोभाल साहब ने डायरेक्शन क्लियर दे दिया कि पकड़ के लाओ, इसके कॉलर से जरा घसीट के लाओ, ये कौन से बिल में छुपा हुआ है। तो पुलिस इसको ढूंढ रही है और सेंट्रल एजेंसी इसको ढूंढ रही है। बस ये ना हो कि किसी तरीके से ये भेस बदल के, क्योंकि इसने पहले भी दाढ़ी और बाल काटे थे, फिर से दाढ़ी बाल काट के कहीं किसी और नाम से ये बाहर ना भाग जाए। ये भी हो सकता है कि देश से फरार हो जाए, क्योंकि हजारों किलोमीटर की बाउंड्री है और एक एक चप्पे चप्पे पर नजर रखना नामुमकिन है। ये भी हो सकता है, ये हो सकता है कि ये पंजाब से जम्मू जाए और जम्मू से दोबारा बॉर्डर पार करने की कोशिश करे इंटू पाकिस्तान, क्योंकि करा धरा तो सब पाकिस्तान का है। खैर, एनएसए लग गया इन लोगों पे और इनका बचना अब नामुमकिन है। इनको बिलों से घसीट घसीट के बाहर निकाला जा रहा है। अच्छा दोस्तों, दो तीन मेरे, अ, you know ख्यालात हैं मन में जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, ठीक है। ये जो यूएस कॉन्सुलेट सैन फ्रांसिस्को में खालिस्तानियों ने अटैक करा, देखिए अभी ये और जगह अटैक करेंगे, ऑस्ट्रेलिया में अटैक करेंगे। मैं आपको अब आज बता रहा हूं कि कल परसों क्या होने वाला है। ये ऑस्ट्रेलिया में अटैक करेंगे, ये अपने कनाडा में अटैक करेंगे, कनाडा में भी अटैक होगा, हंड्रेड परसेंट होगा ये। आज नहीं तो कल, नहीं तो दो महीने के बाद वहां पे अटैक होगा, राइट। और मैं ये कहना चाहता हूं कि एक बार हो गया, दो बार हो गया, बार बार अटैक क्यों हो रहे हैं? ये बार बार Bharat के कॉन्सुलेट्स पे विदेशों में क्यों अटैक हो रहे हैं ये? और विदेशों जो जिस जिस देश में हमारे कॉन्सुलेट हैं, जिस देश में हमारे हाई कमीशन है, जिस देश में हमारे एम्बेसी हैं, वहां पे उनका, उनका क्या फर्ज बनता है? मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं। यूके में हमारे हाई कमीशन पर अटैक हुआ, एक बात। सैन फ्रांसिस्को में हमारे कॉन्सुलेट पर अटैक हुआ, एक बात। दोस्तों कभी आप देखते हैं यहां पे अमेरिकन एम्बेसी या फिर यूके का हाई कमीशन, वहां पे Bharat सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। और लीगली स्पीकिंग, मैं लीगल ग्राउंड्स पे बात कर रहा हूं दोस्तों, अगर Bharat का हाई कमीशन लंदन में है तो वो जमीन Bharat की है, वो जमीन यूके की नहीं है। That is sovereign Indian land, that is sovereign Indian territory. और उसकी दिफा करना, उसको प्रोटेक्ट करना यूके की जिम्मेदारी है, लेकिन यूके अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रहा है। मैं आपको बात बताता हूं कि जितने भी एम्बेसडर और हाई कमिश्नर यहां पे घूम रहे हैं ना, खासतौर से यूके यूएस के, इनको Bharat सिक्योरिटी देता है।
इनको पर्सनली Bharat सिक्योरिटी देता है कि एम्बेसडर साहब बाहर जा रहे हैं, बाजार में कुछ होना जाए इनको, हम ये हमारी जरूरत नहीं है हम प्रोवाइड करें, वो हमें प्रोवाइड करते हैं क्या नहीं करते? तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर वो हमारे हाई कमीशन और हमारे कॉन्सुलेट्स को सुरक्षित नहीं रख सकते तो हमने इतने यूके की हाई कमीशन के बाहर सीआरपीएफ और यूके के हाई कमीशन के बाद दिल्ली पुलिस हमने क्यों लगा रखी है? हटाओ ना सबको, उनको भी तो स्वाद मिले थोड़ा सा कि कोई भी कुत्ता बिल्ली हमारे तिरंगे को हाथ लगा दे। और यहां पे तुम लोग you have taken the relationship with India for granted. मैं खासतौर से यूके की बात कर रहा हूं, you have taken your relationship with India for granted. तुम लोग यहां पे बेटा पूरे मजे मारते हो Bharat में, तुम्हें पूरा प्रोटोकॉल मिलता है और यहीं से तुम्हारे दिमाग खराब हो गए हैं। वहां पे हमारा एम्बेसी जो है बिल्कुल सड़क पे है, उसकी कोई ऐसी वॉल भी नहीं है खास। मैं तो जा चुका हूं वहां पे, जो हमारा हाई कमीशन है यूके में, वहां पे मैं जा चुका हूं, twice I have been there. उसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, वो बिल्कुल सड़क पे है और सामने उसके ऑस्ट्रेलिया का है किसका पता नहीं अक्रॉस। तो यार मेरा यह कहने का मतलब है कि कल तो कुछ भी हो सकता है। पुलिस कहां थी वहां पे जब यूके में अटैक हो रहा था हमारे एम्बेसी के ऊपर और जब वो तिरंगा हमारा निकाला जा रहा था, पुलिस कहां थी? जब सैन फ्रांसिस्को के कॉन्सुलेट की खिड़कियां तोड़ी जा रही थी तब पुलिस कहां पे थी? अब हम हटा दें यहां से पुलिस दिल्ली से? अगर हम यहां से पुलिस हटा देते हैं दिल्ली से, चाहे यूके के हम हाई कमीशन से हटाते हैं, अमेरिका के एम्बेसी से हटाते हैं, इनके तोते उड़ जाएंगे सबके सबके। And this is something that we must do. ये जरूरी है इनकी सिक्योरिटी हटाना, वरना इनके ना होश ठिकाने नहीं आएंगे ये बार बार। और ये खालिस्तानियों को मैं आपको बताता हूं दोस्तों, इनके ऊपर और एक्शन लेने की जरूरत है ये खालिस्तानियों के ऊपर। और सबसे बड़ी बात मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, बार बार रिपीट कर रहा हूं, इनके जो पीआईओ हैं, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के जो कार्ड्स हैं, जो इनको कुछ खास हक देते हैं जब ये Bharat में रहते हैं, एंड इवन अब्रॉड इनको हक मिलता है, इनके ओसीआई और पीआईओ कार्ड सबके सब जब्त करिए, कैंसिल करवाइए जितने खालिस्तानी हैं। सीसीटीवी कैमरा लगे होंगे ना यूके में, हाई कमीशन के आगे सीसीटीवी कैमरा लगे होंगे, सबके शक्लें आई होंगी। आप एक एक करके सबकी शक्लें आइडेंटिफाई करिए and make sure they do not enter India, let them live and die outside. मर जाए ना फिर Bharat ना आ पाएंगे ये, कहीं पे भी हो खालिस्तानी, they should not be able to enter India. इनको ब्लॉक करिए, सबसे बड़ी बात। इनके Bharat में बैंक अकाउंट फ्रीज करिए, इनकी प्रॉपर्टी जब्त करिए। और जो योगी जी करते हैं ना यूपी में, वही काम आपको करना है। इनकी प्रॉपर्टीज के ऊपर चलाइए बुलडोजर, इनकी प्रॉपर्टी के ऊपर चलाइए बुलडोजर, और वो वीडियो डालिए यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, कि बेटा बड़ा khalistan khalistan हो रहा था, ले तेरा घर, ले तेरा घर, इसके ऊपर बुलडोजर, ठीक है। और जो इनसे पैसा लेगा उसको खास तौर से इनके गांव में जाके अनाउंसमेंट कर देनी चाहिए कि तुम्हें भी आतंकवादी घोषित कर देंगे, ठीक है, और तुम्हारे घर पे भी बुलडोजर चलेगा। इनको जड़ों से उखाड़ के फेंकने की जरूरत है। इनके ना बहुत ज्यादा औकात इनकी बढ़ गई इन खालिस्तानियों की। क्यों बढ़ गई? इसमें हमारी गलती उनकी गलती नहीं है।
क्योंकि हमने इनके गलों से इनको पकड़ा नहीं और इनको घसीटा नहीं सड़क पर। लेकिन अब घसीटने की बारी आ गई है, सबसे पहले Bharat में, ठीक है। ये जो amrit pal जैसे हैं ना कुत्ते बिल्ली, सबसे पहले इनका कॉलर पकड़ के नकेल कसो सबसे पहले, ठीक है। इनके घरों पे बुलडोजर पहले यहां पे चलाओ Bharat में, सबसे पहले ये जो India में है, ठीक है। फिर आइडेंटिफाई करो सीसीटीवी फुटेज से एक एक बंदा, वो जो चढ़ा था ना तिरंगा लेके, उसको सीसीटीवी फुटेज से, मीडिया फुटेज से आइडेंटिफाई करो कौन है वो, पता लगाओ कौन है। आपको पता लग जाएगा अगर आप थोड़ा बहुत बातचीत करेंगे वहां पे यूके में, आपको पता लग जाएगा कि वो फलाना था जो चढ़ा था। उसका घर ढूंढो कहां है और उसके घर के ऊपर बुलडोजर फेरो, क्योंकि ये पक्का पैसे भेजता होगा वहां से बाहर, बाहर से अंदर रेमिटेंस भेजता होगा। इसके घर में बुलडोजर फेरो। मैं बता रहा हूं, इनके जब घर टूटेंगे, जब इनके पीआईओ ओसीआई कार्ड जब्त होंगे, जब India में आना इनका बिल्कुल ब्लॉक हो जाएगा, राइट, और इनके रिश्तेदारों को यह बता दिया जाएगा पुलिस से कि अगर तुम बाहर गए और तुम इनसे मिले तो बेटा वापस आने की जहमत मत करना देश में, फिर तुम गद्दार हो। और इनसे बोलो कि वहीं पर मरो, वहीं पे तुम गढ़ो जलो, तुम्हें जो करना है करो, you are out of this country forever. तुम हमारे दिल और हमारे दिमाग से उतर चुके हो, अब तुम जीते हो मरते हो हमें दो रुपए का फर्क नहीं पड़ा। This is the kind of attitude you must have. तभी इन पे नकेल। ये हम लोगों ने बहुत ज्यादा इग्नोर कर दिया। और मैं पूछना चाहता हूं पॉलिटिकल पार्टी से, कौन सा चुनाव जीतना चाहते हो यार तुम पंजाब में? देश बड़ा है कि तुम्हारी ये दो दो टके की तुम्हारी पॉलिटिकल पार्टी ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है? और मैं भगवंत मान जी से पूछना चाहता हूं, sir you are the honourable chief minister of Punjab, where is your statement? आपका स्टेटमेंट कहां है? आप सीएम है, आप आइए टेलीविजन के सामने। वैसे आप दुनिया भर के स्टेटमेंट देते रहते हैं, वहां पे गया मैं, वहां पे गया, वहां पे गया, अब आओ ना सामने। क्यों डर लग रहा है आपको? क्यों डर लग रहा है कि पंजाब में जो रेडिकल वोट्स हैं वो कम हो जाएंगे, आप दोबारा मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे? यह है देश की इज्जत आपके दिल में। आइए सामने और बोलिए सबके सामने, पकड़ो इनको, डालो जेल में, ठोको इनको पकड़ पकड़ के। ये जो है इन्होंने अजनाला के पुलिस स्टेशन पर अटैक करा है, इनके ऊपर ट्रीजन का केस बनना चाहिए, गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए इनके ऊपर। और मैं ये चाहता हूं कि अब ये चले गए ना जेल, अब ये चले गए, ये amrit pal के जितने भी दोस्त हैं, जितने भी रिश्तेदार जो उसका साथ दे रहे थे, मैं सारे रिश्तेदारों की बात नहीं कर रहा क्योंकि रिश्तेदारों की गलती नहीं होती, लेकिन इसके जितने भी साथी हैं, एक बार ये जेल गए, ये फिर जेल से इनकी डेड बॉडी, इनकी लाशें निकलनी चाहिए, जिंदा जेल से ना निकले। इनके ऊपर इतने मुकदमे डालो, इतने मुकदमे डालो। इनके ना मुंह के अंदर, हलक के अंदर हाथ डाल के पेट से khalistan निकालना पड़ेगा। और मोदी जी ने दो अपने खासुल खास लोग इस काम पे लगा दिए, वही करेंगे ये काम, क्योंकि उनको आता भी है और एक्सपीरियंस भी है। मैं आपको बता रहा हूं ये चीज इतनी खतरनाक है, ये और फैलाने की कोशिश करेंगे। ये लोग जम्मू में फैलाएंगे, पंजाब के ऊपर तो जम्मू लगाए, पंजाब के ऊपर जम्मू लगाए, जम्मू में फैलाएंगे, और जम्मू के साथ लगाए कश्मीर।
Kashmir, Jammu, Jammu and Kashmir are the same, but मैं ज्योग्राफिकली आपको बता रहा हूं, north of Pir Panjal, south of Pir Panjal and lower on to Punjab and then to Haryana, फिर दिल्ली है आपका। आप समझ रहे हैं मेरी बात, मैं आपको क्या बता रहा हूं? कश्मीर, जम्मू, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली। ये जो है ना वायरस पंजाब दे, ये वायरस पंजाब दे इस तरीके से फैल रहे हैं and they have to be controlled, they have to be crushed. इनको कुचलना बहुत जरूरी है। ये एक British Labour MP, member of parliament है, ठीक है, सांसद है, तमनजीत सिंह देसी। तमनजीत सिंह देसी कहता है जी मेरा दिल बड़ा टूट गया है, very worrying reports coming from India of the imposition of an internet blackout in Punjab state with mass arrests and restrictions on gatherings, praying that the tense situation is soon resolved and that human rights of all are respected. यार एक बात बताओ तमनजीत सिंह देसी, तुमने अपना फैसला कर लिया, तुम लंदन चले गए, ठीक है, तुमने अपना फैसला कर लिया, अच्छी बात है, कोई बात नहीं, हम रिस्पेक्ट करते हैं आपकी, आपने अपना फैसला कर दिया, आप लंदन में बैठे हो, यहां के बारे में क्यों ज्ञान दे रहे हो यार, तुम्हारा क्या लेना देना है? Human rights of all must be respected. तो क्या करें, खालिस्तानियों को बोल दें तलवार लेके हम सबका गला काट दें, तब तुम्हें अच्छा लगेगा कि हमारी ह्यूमन राइट्स रिस्पेक्ट हो गई हैं? कैसा बेवकूफ किस्म का आदमी, तुझे किसने बनाया भाई member of parliament? Who has made you member of parliament? What a stupid man you are. मैं एक बात पूछना चाहता हूं, ये देसी सो रहा था जब वहां पे खालिस्तानी तिरंगा उतार रहे थे और हाई कमीशन के ऊपर अटैक कर रहे थे? देसी सो, मैं बता रहा हूं देसी इनमें मिला होगा, ये कहीं होगा मास्क मूस्क पहन के उन्हीं के बीच में, मैं बता रहा हूं आपको, इसकी फितरत वैसी लगती है, इसकी फितरत वैसी लगती है, इसने वही करा होगा काम। और आप जाके चेक करिए लंदन का मेयर कौन है, आप देखिए कि पुलिस, ऐसी बात नहीं कि पुलिस वहां पे पॉलिटिसाइज नहीं है, इतनी नहीं है जितनी India में है, लेकिन वहां पे भी पॉलिटिकल इंपैक्ट तो पड़ता है पुलिस में। Who is the mayor? Sajid Khan है कौन? कौन है आदमी? और वहीं पे लगातार क्यों होता है लंदन में इतना ज्यादा ये हरकतें Bharat के खिलाफ? क्योंकि वहां पे एक ऐसा रेडिकल इस्लामिस्ट और खालिस्तानियों का एक सिस्टम बना हुआ है जो हमारे देश के खिलाफ वहां पे काम करते हैं। और जब इनका मन चाहे एम्बेसी पे आ, किसी की एम्बेसी के सामने और हमारे हाई कमीशन के सामने ये लोग ये करते रहते हैं। हमारे हाई कमीशन के ऊपर तो अटैक कर चुके हैं ये लोग, पत्थर वत्थर फेंक चुके हैं पाकिस्तानी, दे ब्रोकन विंडोज। अब ये खुद का, पर I don't blame Pakistanis क्योंकि है बंदर ये, ये खुद के मुल्क के साथ क्या कर रहे हैं, देखो ना, खुद के मुल्क के साथ क्या कर रहे हैं, तो दूसरे के मुल्क के साथ भला थोड़ा ना करेंगे, तो वही काम करेंगे जो पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं, that's okay, वो अलग चीज है। लेकिन fact of the matter is कि जो यूके की सरकार है वो क्या कर रही है भाई, तुम क्या कर रहे हो, तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो मैं गवर्नमेंट ऑफ India से हाथ जोड़ के अपील करता हूं, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से, अमित शाह जी से और अजीत डोभाल साहब से, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इनके ना यूके हाई कमीशन नई दिल्ली, इसके आगे से आप सिक्योरिटी हटवाइए सबसे पहले। यूएस एम्बेसी के साम, सामने से सिक्योरिटी हटवाइए, यूएस एम्बेसी, कोई जरूरत नहीं है इनकी, ठीक है। जब ये बाजार जाएं तो एज अ नॉर्मल इंडिविजुअल जाएं बाजार में, और आखिरी चीज मैं कहना चाहता हूं, ये जो भी सेंसिटिव लोकेशंस हैं, कल मैं टीवी पे था और मुझे बड़ा अच्छा लगा, अमेरिकन महिला थी अर्नब गोस्वामी की शो में, तो उससे पूछा अर्नब ने, और मुझे उस अमेरिकन महिला को मैं सल्यूट करता हूं, she gave a very good answer and I think we all we all respected her answer. अगर बोला कि अगर ये काम आपके साथ होता, आपके एम्बेसी के साथ होता, कहीं और दुनिया में या Bharat में या कहीं भी और दुनिया में आपके एम्बेसी में काम होता कि लोग आते और तोड़फाड़ मचाते, तो आप क्या करते? उसने पता है क्या बोला? उसने बोला कि दुनिया भर में यूएस एम्बेसी की सिक्योरिटी बहुत अच्छी है, दीवारें लगी हुई हैं और मरीन्स खड़े हैं, यूएस मरीन्स हथियार लेके, यूएस मरीन्स हमारे एम्बेसी के सामने हथियार लेके खड़े हैं, आप घुस के देखो गोली मार देंगे वो। That is what she said on live television. आप हमारे अमेरिकन एम्बेसी के अंदर घुस के देखो, ऐसे तोड़फोड़ करके देखो, सीधा बाहर से गोली आएगी, सीधा गोली आएगी, ठोक देंगे वो। यहां पे भी आपको आर्म्ड गार्ड्स लगाने पड़ेंगे। अगर आपको यह जरूरत है कि अपनी एम्बेसी की बिल्डिंग लंदन में चेंज करिए तो करिए, आपकी एम्बेसी की बिल्डिंग ठीक सड़क पे, ठीक सड़क पे, उसकी सिक्योरिटी है ही नहीं। ये तो अभी ये कर रहे हैं कि पत्थर फेंक रहे हैं, कल अगर किसी ने ग्रेनेड फेंक दिया, किसी ने मोलोटोव कॉकटेल फेंक दी, तो क्या करेंगे आप, ये बताइए? What will you do? इनके तो, इनके जो हौसले हैं तो बढ़ेंगे अभी और, क्योंकि हमारी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं गया और अंग्रेज तो वैसे ही हैं वहां पे बैठे हैं चुपचाप। तो भाई you have to do something. आप अपने आर्म्ड गार्ड्स लगाइए वहां पे, आप यूएस में हर जगह आर्म्ड गार्ड्स लगाइए, वहां पे खड़ा होना चाहिए बंदा ए के फोर्टी सेवन लेके। जिसने हमला करा, रिमेंबर वन थिंग, जो Bharat के एम्बेसी है, Bharat के हाई कमीशन है, Bharat के कॉन्सुलेट पे हमला कर रहा है, he is attacking sovereign Indian land and India reserves right of response. ठोकिए छाती पे गोलियां चार पांच, फिर देखिए khalistan जिंदाबाद, khalistan जिंदाबाद जितना करते हैं। इतने चोटे हैं, इतने चोर हैं। ये khalistan का जो झंडा है ना, उसमें khalistan भी इंग्लिश में लिखते हैं। क्यों? क्योंकि चाहते हैं गोरा पढ़े। क्योंकि अगर ये गुरमुखी में लिखेंगे, हिंदी में लिखेंगे तो गोरा थोड़ा ना पढ़ पाएगा, गोरे को समझ में नहीं आएगा। ये हर समय आप देखिएगा khalistan, हर जगह khalistan इंग्लिश में लिखा हुआ है। ये पूरा फ्रॉड, चोर हैं ये लोग, ये चोर हैं, ये लिखते ही हैं गोरों के लिए कि गोरों को इंप्रेस करके हम पैसे ले लें। इनके बाप तो पाकिस्तानी है ना खालिस्तानियों के, वो भी भिखारी, ये भी भिखारी। तो इनकी सब मार्केटिंग स्ट्रेटजी हर जगह khalistan. अगर अगली बार जाओगे खालिस्तानी तो गुरमुखी में लिखना, हिंदी में लिखना, कोई ऐसी लैंग्वेज में लिख दो जिसमें गोरे को ना समझ में आए। ये लिखेंगे नहीं खालिस्तानी, मैं बता रहा हूं आपको। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे मैं खत्म करता हूं, पर मैं आपको एक बात बता रहा हूं कि हमें रिस्पॉन्स देना पड़ेगा, हमें रिस्पॉन्स देना पड़ेगा खालिस्तानियों को, चाहे वो Bharat में हो चाहे वो बाहर हो। हमें रिस्पॉन्स देना पड़ेगा यूके की सरकार को और हमें रिस्पॉन्स देना पड़ेगा यूएस की सरकार को, और इनको बोलना पड़ेगा कि बॉस अगर आप हमारे हाई कमीशन और हमारे एम्बेसीज और हमारे कॉन्सुलेट्स को आप सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते तो आपको कोई हक नहीं है ये एक्सपेक्ट करने का कि Bharat में आपको वही कर्टसी दी जाए। हम भी सीआरपीएफ, हम भी दिल्ली पुलिस हटाते हैं, देखते हैं फिर आप कैसे डील करते हैं मजमे के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम, Bharat माता की जय।